Hello students, how are you? Myself Rajendra Verma, team chemistry. हम लोग बेटा DCM Test Series की श्रृंखला में आज जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से संबंधित जो पेपर है उसका सॉल्यूशन डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है polarisation of electron in acrolein. Polarisation of electron, acrolein में इलेक्ट्रॉनों के ध्रुवीकरण को किस प्रकार लिखा जा सकता है? ठीक है, acrolein C H two double bond C H C H double bond O, ये एक्रोलिन है। अब यहां पर ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, विद्युत ऋणता ज्यादा है, तो ये इलेक्ट्रॉन को अपने साइड में अट्रैक्ट करेगा। जब यहां से इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट होंगे तो इसका मतलब है इसके ऊपर कौन सा चार्ज आने वाला है, यहां पर नेगेटिव चार्ज आने वाला है। ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां शिफ्ट होने वाले हैं बेटा, इधर शिफ्ट होंगे। जब ये इधर शिफ्ट होंगे तो आप देख पा रहे हैं यहां पर कौन सा चार्ज आएगा, नेगेटिव। जब इस पर नेगेटिव आएगा तो इस पर क्या रहेगा, पॉजिटिव चार्ज रहेगा। अब ये इलेक्ट्रॉन को अपने साइड में अट्रैक्ट करेगा तो इसके रिस्पेक्ट इस पर और पॉजिटिव बढ़ेगा, फिर इस पर पॉजिटिव बढ़ेगा, तो ये इलेक्ट्रॉन मूवमेंट यहां से यहां है बेटा, इलेक्ट्रॉन मूवमेंट यहां से यहां रहेगा, तो इस पर पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज आएगा। अल्टीमेट आपके पास यहां पर फाइनली यहां पर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो आप देख पा रहे हैं ये पोर्शन गलत है, यहां पर भी गलत है, ये भी इसमें गलत है, ये इसमें सही है। बात समझ में आई? सी एच ओ समूह इलेक्ट्रॉन आकर्षी है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग है, इसलिए यहां पर नेगेटिव चार्ज रहेगा। पॉजिटिव चार्ज इधर इधर शिफ्ट होते होते फाइनली पॉजिटिव चार्ज यहां पर ट्रांसफर हो जाएगा। तो आंसर क्या रहेगा बेटा, फोर्थ आंसर रहेगा। ठीक है, बेसिक स्ट्रेंथ आपसे पूछी गई है, तीन एनायंस आपके पास हैं, ये यहां पर ये टू नहीं है बेटा। ठीक है, अब आपको इनकी बेसिक स्ट्रेंथ, क्षार सामर्थ्य को देखना है, ये टू नहीं है बेटा। तो क्या करें हम, कैसे चेक करेंगे? सारे कार्बन हैं, विद्युत ऋणता इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से जिसकी विद्युत ऋणता जितनी कम होगी उसमें लोन पेयर को डोनेट करने की, लोन पेयर को त्यागने की क्षमता उतनी ही ज्यादा होगी, कैपेसिटी लोन पेयर को रिलीज करने की उतनी ही ज्यादा हो जाएगी बेटा। आप देख पा रहे हैं, तो सबसे स्ट्रांग बेस आपके पास ये रहेगा, उसके बाद नंबर आएगा इसका, और सबसे लास्ट में ये आएगा, क्योंकि यहां पर आप देख पा रहे हैं संकरण कैसा है, एसपी। यहां पर संकरण कैसा रहेगा बेटा, sp2, और यहां पर संकरण कैसा रहेगा बेटा, sp3। तो एस लक्षण, एस लक्षण जितने कम होंगे विद्युत ऋणता भी उतनी ही कम हो जाएगी, और विद्युत ऋणता इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होती है तो बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। तो सबसे स्ट्रांग बेस होगा फर्स्ट, फर्स्ट के बाद सेकंड, और सेकंड के बाद किसका नंबर आएगा, थर्ड का नंबर आएगा। तो आपके पास ये आंसर नहीं है, first second third, first second third, ये रहा। ठीक है बेटा, ये भी आंसर नहीं है आपके पास, ये भी आंसर नहीं है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, इसके आगे देखते हैं। The temporary effect in which there is a, पहले तो आप देखें इफेक्ट कैसा है, टेम्परेरी है, प्रभाव कैसा है, अस्थाई है। In which there is a complete transfer of shared pair of pi electron, pi इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण होता है बेटा, to one of the atoms joined by a multiple bond on the demand of an attacking reagent. एक आक्रमणकारी अभिकर्मक की उपस्थिति में पाई इलेक्ट्रॉन कब ट्रांसफर होते हैं? जैसे मेरे पास C डबल बॉन्ड C, ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कब होंगे? जब मैं यहां पर एक इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रॉन स्नेही को रखूंगा तो यहां से ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो जाएंगे। यहां नेगेटिव चार्ज, यहां पर पॉजिटिव चार्ज। ठीक है, अब ये अटैकिंग रिएजेंट इसके पास में आएगा तभी ये ट्रांसफर होगा, अगर ये यहां से दूर चला जाए तो ये वापस इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये इफेक्ट कैसा हुआ? टेम्परेरी, अस्थाई हुआ। एक और एग्जांपल देखें हम, अगर मैं इसके पास में किसी न्यूक्लियोफाइल नाभिक स्नेही को लेके आता हूं, जब ये न्यूक्लियोफाइल इसके क्लोज आएगा ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां ट्रांसफर होंगे, इस पर नेगेटिव चार्ज रहेगा, इस पर पॉजिटिव चार्ज रहेगा। तो ये न्यूक्लियोफाइल किस पर अटैक कर जाएगा? पॉजिटिव चार्ज पर। यहां पर ये नेगेटिव पार्ट किस पर अटैक कर जाएगा? H plus पर। तो इस तरह का पाई इलेक्ट्रॉन मूवमेंट जो है, टेम्परेरी मूवमेंट, कौन सा इफेक्ट होता है ये आपसे पूछा गया है। क्या इंडक्टिव इफेक्ट होता है? <clears throat> नहीं। क्या रेजोनेंस इफेक्ट होता है? नहीं। क्या हाइपर कॉन्जुगेशन है, अति संयुग्मन है? नहीं है। कौन सा है बेटा? इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव है। इस इफेक्ट को क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट बोला जाता है।
Resonance structures of molecule do not have, resonance structure of molecule do not have, अणु की अनुनादी संरचनाएं नहीं रखती हैं। देखें, identical arrangement of atoms, resonance structure जब बनाते हैं तो उसमें एटम्स की पोजीशन सेम रहती है, ये तो सही है। नियरली द सेम एनर्जी, लगभग समान ऊर्जा, ये स्टेटमेंट भी सही है। The same number of paired electrons, युग्मित इलेक्ट्रॉनों की समान संख्या, ये भी सही है। Identical bonding do not have पूछा है बेटा आपसे, डू नॉट हैव नहीं रखती हैं, तो अनुनादी संरचनाओं में समान बंधन, आइडेंटिकल बॉन्ड नहीं होता है, समान बंधन नहीं होता है। मतलब जैसे मैं आपको दिखाता हूं यहां पर एक एग्जांपल से, इसकी अगर मैं अनुनादी संरचनाएं बनाऊंगा, सी एच, ये बनेगी। यहां पर कार्बन कार्बन के बीच बॉन्ड बना है या कार्बन और ऑक्सीजन के बीच बॉन्ड बना है, तो अनुनादी संरचनाओं में क्या नहीं होता है? आइडेंटिकल बॉन्डिंग, समान बंधन नहीं होता है। परमाणुओं की स्थिति एक समान होती है, एनर्जी लगभग एक जैसी होती है, same number of paired electron, आप इसमें सारे पेयर्ड इलेक्ट्रॉन कैलकुलेट कर लो और इसमें भी paired electron calculate, paired electron में लोन पेयर भी आएगा और बॉन्ड पेयर भी आएगा, दोनों आएंगे बेटा। तो आंसर फोर्थ आ गया इसका। आगे चलें, All carbon carbon bonds in benzene are equal, all carbon carbon bonds in benzene are equal. Benzene में सभी कार्बन कार्बन बंध किसके कारण से समान होते हैं? अनुनाद के कारण से, रेजोनेंस इसके पीछे रीजन है। तो आंसर क्या आएगा बेटा? Third. Benzene is very less reactive, benzene की रिएक्टिविटी बहुत कम है, क्रियाशीलता बहुत कम है बेटा। इसके पीछे रीजन क्या है? इसके पीछे रीजन है कि बेंजीन में जो पाई बॉन्ड है वो पाई बॉन्ड स्टेबल है। उसके स्टेबल होने के पीछे रीजन क्या है? स्टेबल होने के पीछे रीजन है कंप्लीट कॉन्जुगेशन, पूर्ण रूप से विस्थानीकरण, यानी कि एक रेजोनेंस है, एक अनुनाद है, और साथ में इसमें एरोमेटिसिटी, एरोमेटिकता भी एक रीजन होता है। तो यहां पर आपके पास कौन सा आंसर आएगा? इट हैज डबल बॉन्ड नहीं आएगा answer. It has carbon carbon single bond, ये भी इसका रीजन नहीं है। Carbon atoms are sp2 hybrid, ये भी इसका रीजन नहीं है। Pi electrons are delocalised, fourth answer आएगा बेटा। क्या आएगा? Pi electrons are delocalised, pi electron विस्थानीकृत हैं, यानी कि वहां पर पाई इलेक्ट्रॉन अनुनाद में भाग ले रहे हैं और एरोमेटिकता उत्पन्न कर रहे हैं, एरोमेटिसिटी को मेंटेन कर रहे हैं, इसीलिए बेंजीन कैसा है? लेस रिएक्टिव है।
Orbital interaction between the sigma bonds and a substituent group. Orbital interaction between the sigma bonds of a substituent group and a neighboring pi orbital. प्रतिस्थापी समूह के सिग्मा बंध और निकटवर्ती पाई कक्षक के बीच कक्षीय अंतःक्रिया को आप क्या कहते हैं? ऑर्बिटल इंटरैक्शन जो है किस किस के बीच में कह रहा है, देखो बेटा ध्यान से, जैसे ये इसकी बात कर रहा है, इस स्ट्रक्चर की बात कर रहा है, ऐसी स्ट्रक्चर की बात कर रहा है। तो यहां पर ये जो फिनोमिना है, ये जो परिघटना है, ये परिघटना आपको किसकी याद दिला रही है बेटा? हाइपर कॉन्जुगेशन की याद दिला रही है, अति संयुग्मन है। Orbital interaction between sigma bonds of a substituent group, ये रहा substituent group, and a neighbouring pi orbital, neighbouring pi orbital. इस फिनोमिना को, इस परिघटना को क्या कहते हैं? अति संयुग्मन, हाइपर कॉन्जुगेशन कहा जाता है। The least stable free radical, least stable होना चाहिए, लीस्ट स्टेबल। देखो बेटा यहां पर क्या है, रेजोनेंस है, तो ये तो लीस्ट स्टेबल नहीं हो सकता। अब इन तीनों में रेजोनेंस तो नहीं है, फिर हम क्या देखेंगे? अल्फा हाइड्रोजन किसको चेक करेंगे? Alpha hydrogen, alpha hydrogen increase होंगे तो स्टेबिलिटी, स्थायित्व जो है वो भी इंक्रीज हो जाएगा। अल्फा हाइड्रोजन देखो यहां पर अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं बेटा? थ्री। इसकी स्ट्रक्चर अगर हम देखें तो इसमें अल्फा हाइड्रोजन आपको देखने में कितने मिलेंगे? इसमें अल्फा हाइड्रोजन सिक्स, इसमें अल्फा हाइड्रोजन आप चेक करेंगे तो कितने मिलेंगे बेटा? नाइन। तो सबसे कम अल्फा हाइड्रोजन किसमें है? आपसे पूछा है लीस्ट स्टेबल। अल्फा हाइड्रोजन बढ़ेगा स्टेबिलिटी बढ़ेगी, अल्फा हाइड्रोजन घटेगा तो स्टेबिलिटी घट जाएगी, लीस्ट स्टेबल। आंसर क्या आ जाएगा? फर्स्ट आ जाएगा बेटा। रीजन समझ में आया क्यों है? अल्फा हाइड्रोजन कम होने से क्या हुआ? अल्फा हाइड्रोजन कम होने से हाइपर कॉन्जुगेशन, अति संयुग्मन कम होगा, और अति संयुग्मन कम होने से स्टेबिलिटी कम हो जाएगी। Among the given cations the most stable carbocation, carbocation पूछा है वो भी मोस्ट स्टेबल, दिए गए धनायनों में सबसे अधिक स्थायी कार्ब धनायन कौन सा है बेटा? सेकेंडरी ब्यूटाइल इस तरह का होता है, टर्सरी ब्यूटाइल इस तरह का होगा, ठीक है, नॉर्मल ब्यूटाइल ये नॉर्मल ब्यूटाइल कार्बोकेटाइन की स्ट्रक्चर बनेगी। आइसोब्यूटाइल, ये आइसोब्यूटाइल कार्बोकेटाइन की स्ट्रक्चर है। अब आप इनकी स्टेबिलिटी को किस इफेक्ट से एक्सप्लेन करेंगे? हाइपर कॉन्जुगेशन, अति संयुग्मन से चेक करेंगे। मोस्ट स्टेबल, इसका मतलब है हाइपर कॉन्जुगेशन, अति संयुग्मन ज्यादा होना चाहिए। वो कब होगा? जब अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा होंगे। इसमें अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं बेटा? टू प्लस थ्री फाइव। इसमें अल्फा हाइड्रोजन कैलकुलेट करो नाइन, इसमें अल्फा हाइड्रोजन कैलकुलेट करो टू, इसमें आप अल्फा हाइड्रोजन कैलकुलेट करेंगे वन। तो जिसमें अल्फा हाइड्रोजन सबसे ज्यादा होंगे, हाइपर कॉन्जुगेशन अति संयुग्मन ज्यादा होगा, तो स्टेबिलिटी भी ज्यादा हो जाएगी। आपके पास आंसर क्या आ जाएगा? टर्शरी ब्यूटिल, तृतीयक ब्यूटिल आपके पास आंसर होगा। In ethyl alcohol the bond that undergoes heterolytic cleavage most readily, इसमें वह बंध जो सबसे आसानी से विषमांश विखंडन द्वारा टूटता है। तो इसमें आप क्या देखेंगे? हेट्रोलाइसिस, विषमांश विखंडन। इसके लिए क्या होना चाहिए? दोनों एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, विद्युत ऋणता में डिफरेंस ज्यादा होना चाहिए। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस जितना ज्यादा होगा, विद्युत ऋणता में अंतर जितना ज्यादा होगा, बॉन्ड का उतना ही आसानी से क्या होगा? हेट्रोलाइसिस हो जाएगा, विषमांश विखंडन हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या आएगा? फोर्थ, क्योंकि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन की विद्युत ऋणता में अंतर सबसे ज्यादा है इन चारों इन चारों में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, विद्युत ऋणता अंतर यहां पर ज्यादा है। तो इसमें कौन सा बंध आसानी से हेट्रोलाइटिक क्लीवेज शो करेगा, विषमांश विखंडन शो करेगा? ओ एच बंध। रीजन समझ में आया? क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, विद्युत ऋणता का डिफरेंस ज्यादा है। Among the following the least stable resonance structure, least stable सबसे कम स्थायी अनुनादी संरचना पूछी है, लीस्ट स्टेबल रेजोनेंस स्ट्रक्चर पूछा है बेटा। आप देखें इनमें से आपको क्या लग रहा है। यहां देखो, similar positive charges are present on adjacent atoms, समान धनावेश निकटवर्ती परमाणुओं पर उपस्थित है। तो ऐसे केस में क्या होगा? पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज में रिपल्शन होगा, प्रतिकर्षण होगा, और रिपल्शन बढ़ेगा तो स्टेबिलिटी कम हो जाएगी, रिपल्शन बढ़ेगा तो स्टेबिलिटी कम हो जाएगी। तो लीस्ट स्टेबल आपके पास कौन सा आएगा? फर्स्ट आंसर आएगा। रीजन समझ में आया? Repulsion between these two positive charge, repulsion between these two positive charge. ये दोनों एटम कैसे हैं? एडजेसेंट, निकटवर्ती हैं बेटा, पास पास वाले हैं, इसलिए रिपल्शन ज्यादा होगा।
Which of, which one of the following carbanion is least stable? पहले तो कार्बेनायन है और उसके बाद क्या है? लीस्ट स्टेबल है। कौन सा कार्बेनायन सबसे कम स्थायी है? सबसे कम स्थायी कार्बेनायन कौन सा है बेटा? कैसे चेक करेंगे? यहां तो रेजोनेंस हो रहा है, यहां नेगेटिव चार्ज किसके पास है? एसपी के पास है। यहां पर आपके पास कैसा है? sp3। यहां पर भी आपके पास क्या है? sp3। ये आंसर नहीं हो सकता, ये भी आंसर नहीं हो। लीस्ट स्टेबल की बात हो रही है, कम स्थायी की बात हो रही है बेटा, तो इनको छोड़ दो। अब इन दोनों में देखें, यहां पर CS3 का कौन सा इफेक्ट होता है बेटा? प्लस आई इफेक्ट। तो इसमें प्लस आई इफेक्ट ज्यादा, इसमें प्लस आई इफेक्ट कम है। प्लस आई इफेक्ट जितना ज्यादा होगा कार्ब एनायन की स्टेबिलिटी उतनी ही कम हो जाएगी। बात समझ में आई? Mesomeric effect involves delocalization. Mesomeric effect में किसका डीलोकलाइजेशन होता है? मीजोमेरिक इफेक्ट में किसका डीलोकलाइजेशन होता है बेटा? पाई इलेक्ट्रॉन्स का। किसका होता है? Pi electron. अगर लोन पेयर है तो लोन पेयर का भी होता है। ऑप्शन में लोन पेयर है नहीं, ऑप्शन में कहीं पर भी लोन पेयर नहीं लिखा हुआ है। मीजोमेरिक इफेक्ट में पाई इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन होता है, लोन पेयर का भी डीलोकलाइजेशन होता है। मीजोमेरिक प्रभाव में किसका विस्थानीकरण होता है? लोन पेयर का भी और पाई इलेक्ट्रॉन का भी। लोन पेयर ऑप्शन में कहीं दिया हुआ नहीं है, तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा? Third, pi electron. ठीक है बेटा। हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट, अतिसंयुग्मन प्रभाव जो है उसको और किस किस नाम से जाना जाता है? बेकर नॉथन इफेक्ट भी होता है, नो बॉन्ड रेजोनेंस भी होता है। तो सीधा सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड। बेकर नॉथन प्रभाव भी अतिसंयुग्मन प्रभाव को ही कहते हैं, बंध रहित अनुनाद भी अतिसंयुग्मन प्रभाव को कहा जाता है। ठीक है, ठीक है बेटा, इसमें हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Relative stabilities of the following carbocations, निम्नलिखित कार्ब धनायनों के सापेक्ष स्थायित्व। ये बेटा यहां पर कार्बोकैटायंस हैं, इनकी स्टेबिलिटी को देखना है। तो यहां पर क्या होगा? यहां पर आपके पास एक रेजोनेंस होगा, तो इससे एक स्ट्रक्चर मिलेगी CH2 positive CH double bond CH2। ठीक है, यहां पर भी बैक बॉन्डिंग होगी, इसमें भी एक बैक बॉन्डिंग होगी, तो इसकी जो रेजोनेंस स्ट्रक्चर मिलेगी वो होगी आपके पास इस तरह से। इसमें किसी तरह से कोई भी अनुनाद नहीं है, कोई रेजोनेंस नहीं है बेटा। अब हम देखेंगे स्टेबिलिटी को, तो कौन सा सबसे ज्यादा इफेक्टिव रेजोनेंस है? ये वाला, क्योंकि प्रत्येक परमाणु का अष्टक पूरा हो गया, each atom has complete octet, तो सबसे ज्यादा स्टेबल ये रहेगा, ये सबसे ज्यादा स्टेबल रहेगा थर्ड। उसके बाद किसका नंबर आएगा? फर्स्ट, और उसके बाद किसका नंबर आएगा? सेकंड। थर्ड, फर्स्ट, सेकंड आपके पास आंसर रहेगा, third, first, second, fourth answer आ जाएगा। ठीक है। Chloroacetic acid is a stronger acid than acetic acid. Acetic अम्ल की तुलना में क्लोरोएसिटिक अम्ल प्रबल अम्लीय है, इसे कैसे समझा सकते हो आप? C C L three, C O O H, C S three, C O O H, तो यहां पर क्या है आपके पास? माइनस आई इफेक्ट। तो आंसर क्या आ जाएगा बेटा? माइनस आई इफेक्ट आ जाएगा। Among the following structure which is not permissible, not permissible पूछा है बेटा, रेजोनेंस स्ट्रक्चर मान्य अनुनादी संरचना नहीं है। मान्य अनुनादी संरचना इनमें से कौन सी नहीं है? क्या लग रहा है बेटा? सेकंड रीजन क्या है? यहां नाइट्रोजन देखो, नाइट्रोजन के चारों तरफ पांच बंध बने हुए, फाइव बॉन्ड्स हैं, यानी कि नाइट्रोजन के वैलेंस शेल में टेन इलेक्ट्रॉन हो गए जो कि पॉसिबल नहीं है। तो आंसर क्या आएगा आपके पास? सेकंड आंसर आ जाएगा बेटा। In which of the following compound the carbon marked with asterisk is expected to have greatest positive charge? सबसे अधिक धनावेश कौन से कार्बन पर आप सोच पा रहे हैं? पॉजिटिव चार्ज कब आएगा? जब उसके साथ इलेक्ट्रॉन खींचने वाला इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप जुड़ेगा। और ज्यादा पॉजिटिव चार्ज कब आएगा? जब इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप कैसा होगा? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप होगा। तो आप देख पा रहे हैं यहां क्या आएगा भाई, यहां तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता, इस पर पॉजिटिव चार्ज है तो इस पर तो नेगेटिव चार्ज आएगा। ये भी आंसर नहीं हो सकता क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप नहीं है। ये दोनों आंसर छोड़ दो आप। यहां पर देखो, क्लोरीन और ब्रोमीन में से इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग इफेक्ट, इलेक्ट्रॉन आकर्षित गुण किसमें ज्यादा होता है? क्लोरीन में ज्यादा होता है। तो क्लोरीन की वजह से इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज सबसे ज्यादा होगा।
Ionic species are stabilized by the dispersal of charge. Which of the following carboxylate ion is the most stable? आयनिक प्रजातियां आवेश के फैलाव द्वारा स्थायित्व प्राप्त करती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोक्सिलेट आयन सबसे अधिक स्थायी है? कार्बोक्सिलेट आयन में अनुनाद सब जगह एक जैसा है, ये तो एक जैसा है। फिर इसमें एक्स्ट्रा देखना है, एक्स्ट्रा क्या है बेटा? यहां पर F का माइनस आई इफेक्ट है, यहां क्लोरीन का माइनस आई इफेक्ट है, यहां दो F का माइनस आई इफेक्ट है। माइनस आई इफेक्ट जितना ज्यादा होगा एनायन की स्टेबिलिटी उतनी ही ज्यादा होगी। मोस्ट स्टेबल पूछा है, आंसर क्या आ जाएगा? Fourth. The stability of carbanions in the following, carb ऋणायनों के स्थायित्व का क्रम पूछा है। कार्बएनायन, कार्ब ऋणायनों के स्थायित्व का क्रम पूछा है बेटा, कैसे करें? यहां देखो R C O C H two negative, ये रेजोनेंस कर रहा है और रेजोनेंस भी इफेक्टिव है। क्यों? नेगेटिव चार्ज डीलोकलाइज्ड होके किसके पास ट्रांसफर हो गया? मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन के पास। रेजोनेंस यहां पर भी है, लेकिन नेगेटिव चार्ज कार्बन से कार्बन पर ट्रांसफर हो रहा है। इसमें कोई रेजोनेंस नहीं है, यहां पर भी कोई रेजोनेंस नहीं है। तो फिर सबसे ज्यादा स्टेबल आपके पास कौन सा होगा? First, due to more effective delocalization of negative charge, ऋणावेश का अधिक स्थायी विस्थानीकरण। फर्स्ट, फर्स्ट के बाद नंबर आएगा सेकंड। सेकंड के बाद इन दोनों में क्या देखेंगे? यहां पर आप क्या देख पा रहे हैं? यहां पर आपके पास क्या है? sp2, और यहां पर आप क्या देख पा रहे हैं? sp3। मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के पास नेगेटिव चार्ज स्टेबल हो जाता है। Third, fourth, first second third fourth, first second third fourth, ये आंसर आ जाएगा। ठीक है। स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड इज, इनमें से आपको कौन सा एसिड सबसे स्ट्रांग लग रहा है? कौन सा लग रहा है बेटा? फोर्थ, फोर्थ आंसर आएगा ना, क्योंकि OH ऑक्सीजन कैसा है? यहां कार्बन, यहां नाइट्रोजन, यहां कार्बन, तो ऑक्सीजन कैसा है? इनमें से more electronegative, more electronegative atom के साथ अटैच हाइड्रोजन मोर एसिडिक होता है। Which one of the following orders is correct regarding the inductive effect? Inductive effect पूछा आपसे, परिणिक प्रभाव पूछा है। करेक्ट ऑर्डर आप इसमें देखें, आपको क्या लग रहा है।
देखो इन, इनको ऑर्डर को कौन सा आंसर आएगा? थर्ड। सीधा सीधा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बेस्ड है ये तो। इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा है, उसके बाद इसकी है और उसके बाद इसकी है। डायरेक्ट आंसर आ गया। जैसे आपको इलेक्ट्रो इंडक्टिव इफेक्ट के ऑर्डर्स याद रखने चाहिए। Carboxylic acids are easily ionized, the main reason for this statement. क्या कारण हो सकता है? इजीली आयोनाइज्ड क्यों हो जाते हैं? क्या उनमें अल्फा हाइड्रोजन एब्सेंट है इसलिए? नहीं। Resonance stabilization of carboxylate ion, yes, ये इसका आंसर है। कार्बोक्सिलिक एसिड, इसमें भी रेजोनेंस होता है, ये रेजोनेंस है, और कार्बोक्सिलेट आयन में भी रेजोनेंस है। These two are identical resonance structures, but these two are not identical resonance structures. ये दोनों समरूप अनुनादी संरचनाएं हैं। नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन से ऑक्सीजन के पास डीलोकलाइज हो रहा है, ऐसा इसमें नहीं हो रहा है बेटा। तो इसके रिस्पेक्ट ये क्या है? रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड है। तो कार्बोक्सिलिक एसिड इजीली आयोनाइज्ड क्यों हो रहा है, उसका रीजन क्या है? Resonance stabilization of carboxylate ion. Carboxylate ion का अनुनाद द्वारा स्थायीकरण बेटा। Which among following statements are true with respect to electronic displacement in a covalent bond? सहसंयोजक बंध में इलेक्ट्रॉनिक विस्थापन के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? Inductive effect operates through pi bond, प्रेरणिक प्रभाव पाई बंध के माध्यम से होता नहीं। Resonance effects operates through sigma bond, अनुनाद प्रभाव सिग्मा बंध के माध्यम से संचालित होता है नहीं। इंडक्टिव इफेक्ट के लिए यहां पर क्या होना चाहिए था और इसके लिए यहां क्या होना चाहिए था, तो ये गड़बड़ हो गया काम। Inductive effects operates through sigma bond, yes, third answer, प्रेरणिक प्रभाव सिग्मा बंध के माध्यम से संचालित होता है। Electromeric effect operates through sigma bond, नहीं, सिग्मा बॉन्ड के थ्रू नहीं चलता। किसके थ्रू चलता है ये? पाई बॉन्ड के थ्रू चलता है। तो आंसर क्या रहेगा बेटा इसका? आंसर क्या रहेगा? थर्ड आंसर रहेगा, ठीक है।
Which of the following is most stable intermediate? कौन सा सर्वाधिक स्थायी मध्यवर्ती है? कौन सा इंटरमीडिएट आपको सबसे ज्यादा स्टेबल लग रहा है? फर्स्ट। क्यों? इसमें सबसे ज्यादा रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन है, सबसे ज्यादा अनुनाद द्वारा स्थायीकरण है बेटा। तीन बेंजीन अटैच हैं इसमें एक साथ, सी प्लस के साथ तीन बेंजीन रिंग अटैच हैं, ठीक है। The correct acid strength order of the following, निम्नलिखित के अम्ल सामर्थ्य का सही क्रम कौन सा है? एसिड स्ट्रेंथ हमें चेक करनी है बेटा। तो ये, ये तो हम अच्छी तरह जानते हैं कि फिनॉल के respect carboxylic acid strong acidic होता है, तो इन दोनों की एसिड स्ट्रेंथ ज्यादा है और इन दोनों की एसिड स्ट्रेंथ कम है। अब इन दोनों में क्या है, यहां पर ये ग्रुप कैसा है, इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन दाता समूह है, और electron donor group acid strength को डिक्रीज कर देता है। तो सबसे पहले आएगा थर्ड, उसके बाद आएगा फोर्थ। इन दोनों में क्या प्रेजेंट है, कार्बोक्सिलिक। अब यहां देखें, इस Cl का कौन सा इफेक्ट होगा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग, इलेक्ट्रॉन आकर्षी, और इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग इफेक्ट क्या करता है, एसिड स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर देता है। सेकंड और first, third fourth second first, third fourth second first. देख लो आपके पास कौन सा आंसर आ रहा है। बात समझ में आ रही है? इनकी एसिड स्ट्रेंथ ज्यादा होनी चाहिए और इसकी वजह से एसिड स्ट्रेंथ कम हो गई, तो थर्ड फोर्थ, इन दोनों में से इसका इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग है, तो second first, third fourth second first, ठीक है। Stability of this compound is more than that of this compound. किस कारण से ये यौगिक जो है का स्थायित्व इससे ज्यादा है, इसके पीछे क्या रीजन है? क्या इंडक्टिव इफेक्ट होगा, क्या रेजोनेंस इफेक्ट होगा, क्या हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट होगा, resonance as well as inductive effect होगा? क्या आंसर आएगा बेटा इसमें? Third, hyper conjugation. Inductive effect और हाइपर कॉन्जुगेशन दोनों में से डोमिनेट कौन करता है, अधिक प्रभावी कौन होता है? Hyper conjugation. तो हमें हाइपर कॉन्जुगेशन काम में लेना पड़ेगा। तो आंसर क्या आएगा? Third. The compound given below, ये आपको एक यौगिक दिया है, आपको क्या करना है, एसिड स्ट्रेंथ को कंपेयर करना है। सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड तो ये रहा एक्स। अब इन दोनों की एसिड स्ट्रेंथ को कंपेयर करना है। कैसे कंपेयर करें बेटा, कैसे कंपेयर करेंगे?
इस, इन दोनों के लिए इसका, इसका, इन दोनों के रिस्पेक्ट, इन दोनों के रिस्पेक्ट इसका क्या रहेगा, माइनस आई इफेक्ट। यहां ये इसके क्लोज है और डिस्टेंस डिक्रीज होने से माइनस आई इफेक्ट इंक्रीज हो जाता है, यानी कि इसके लिए, इस ग्रुप के लिए इसका माइनस आई इफेक्ट ज्यादा है और माइनस आई इफेक्ट ज्यादा होगा तो एसिड स्ट्रेंथ भी ज्यादा हो जाएगी। तो एक्स के बाद किसका नंबर आएगा, वाई का, और वाई के बाद किसका नंबर आएगा, जेड का आएगा। बात समझ में आ रही है? सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड तो एक्स है। इन दोनों की एसिड स्ट्रेंथ को कंपेयर करना है तो इन दोनों के रिस्पेक्ट इसका कौन सा इफेक्ट कंसीडर किया जा रहा है, माइनस आई। यहां डिस्टेंस मिनिमम है, दूरी कम है, डिस्टेंस कम होने से माइनस आई इफेक्ट बढ़ जाएगा और माइनस आई इफेक्ट इंक्रीज होगा तो एसिड स्ट्रेंथ ऑटोमेटिक इंक्रीज हो जाएगी। Which species are more resonance stabilized in the following pairs? इन दोनों में आपको क्या लगता है, इन दोनों में रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड कौन है, इन दोनों में रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड कौन है, और इस, इन दोनों में रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड कौन है सबसे ज्यादा, ये वाला होगा ना, अभी थोड़ी देर पहले बताया मैंने। तो ये देखो ये किस किस में दिया हुआ है। <clears throat> फोर्थ आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, फोर्थ बेटा। CCl bond in CH2 double bond CHCl is difficult to cleave. इस बॉन्ड को तोड़ना जो है डिफिकल्ट क्यों है, रीजन क्या है इसके पीछे, क्या रीजन लग रहा है? यहां पर रेजोनेंस हो रहा है, रेजोनेंस होने से क्या होगा, क्या होगा रेजोनेंस होने से बेटा, double bond character, partial double bond character आ जाएंगे। तो कौन सा आंसर आएगा, resonance. The ascending order of stability of the carbanions, कार्बनायनों के स्थायित्व का आरोही क्रम बताना है, असेंडिंग ऑर्डर बताना है। तो देखें तो इनमें से क्या है, कहां क्या चल रहा है। देखो यहां रेजोनेंस है, negative charge is stabilized by delocalization, यहां पर भी रेजोनेंस है, negative charge is stabilized by delocalization. इसमें और इसमें ऋणावेश विस्थानीकरण द्वारा अपने आप को स्थायी कर रहा है। डीलोकलाइजेशन ज्यादा किसमें है, रेजोनेंस अनुनाद ज्यादा किसमें है, इसमें है। तो Q, Q के बाद S, ठीक है। अब इन दोनों की बात करें, आ, आपको पता है इसका कौन सा इफेक्ट लग रहा है, प्लस आई। प्लस आई क्या करेगा, इसकी स्टेबिलिटी को डिक्रीज कर देगा। तो P और R, R P S Q, answer क्या आ जाएगा, सेकंड।
The descending order, अब आपको डिसेंडिंग ऑर्डर बताना है, लेकिन कार्बोकैटायन के लिए, कार्ब धनायन के लिए बताना है बेटा। कार्बोकैटायन में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप जो है वो स्टेबिलिटी इंक्रीज करते हैं, प्लस एम इफेक्ट स्टेबिलिटी को इंक्रीज करता है, हाइपर कॉन्जुगेशन स्टेबिलिटी को इंक्रीज करता है, प्लस आई इफेक्ट स्टेबिलिटी को इंक्रीज करता है। अब ये कॉन्सेप्ट इसमें अप्लाई करने हैं आपको। यहां देखो पैरा पोजीशन पर प्लस एम इफेक्ट है, इसकी पैरा पोजीशन पर हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट काम कर रहा है, इसकी पैरा पोजीशन पर माइनस एम इफेक्ट काम कर रहा है, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। तो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा बेटा, प्लस एम सेकंड, उसके बाद किसका नंबर आएगा आपका फोर्थ, उसके बाद किसका नंबर आएगा फर्स्ट, और सबसे लास्ट में क्या आएगा third. Second fourth first third, second fourth first third, second fourth first third. बात समझ में आ रही है? प्लस एम इफेक्ट है सबसे ज्यादा स्टेबल, फिर हाइपर कॉन्जुगेशन का नंबर आ जाएगा, फिर इसमें किस तरह से ऐसा कुछ भी नहीं है, इसमें माइनस एम है। Arrange the following free radical in order of decreasing stability. Free radicals के लिए ये आपके पास क्या है, मिथाइल फ्री रेडिकल, ये आपके पास है विनाइल फ्री रेडिकल, उसके बाद है एलाइल फ्री रेडिकल, और फिर उसके बाद है बेंजाइल फ्री रेडिकल। तो सबसे ज्यादा रेजोनेंस किसमें है, यहां पर, उससे कम किसमें है, यहां पर, यहां पर तो कोई रेजोनेंस है ही नहीं, तो सबसे ज्यादा स्टेबल ये होगा बेंजाइल। फोर्थ सबसे ज्यादा स्टेबल है बेटा, फोर्थ एक ही जगह दिया, आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ ही आ जाएगा, और तो कहीं दे नहीं रखा ना, सेट हो गया। Compound which has positive mesomeric effect, ऐसा कौन सा कंपाउंड है जिसमें धनात्मक मीजोमेरिक इफेक्ट है, पॉजिटिव मीजोमेरिक इफेक्ट काम कर रहा है कि देखो एक ही आंसर है, और किसी में भी मीजोमेरिक इफेक्ट है ही नहीं, बाकी तीनों में किसी तरह का कोई मीजोमेरिक इफेक्ट नहीं है। Among the following which is least acidic, निम्न में से कौन सा सबसे कम अम्लीय है, सबसे कम अम्लीय कौन सा है, एसिड स्ट्रेंथ सबसे कम किसकी है, क्या आएगा बेटा, एसिड स्ट्रेंथ डिक्रीज होनी चाहिए। कौन डिक्रीज करेगा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करने वाला ग्रुप या इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाला ग्रुप, कौन इंक्रीज करेगा, कौन डिक्रीज करेगा, क्या है बेटा, देखो एसिड स्ट्रेंथ अम्ल सामर्थ्य जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके? इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप के, इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाले समूह के, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप के, इलेक्ट्रॉन देने वाले ग्रुप के। इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप में कौन आते हैं बेटा? माइनस एम आता है, माइनस आई आता है। इसमें कौन आते हैं बेटा? प्लस एम आता है, हाइपर कॉन्जुगेशन आता है, प्लस आई इफेक्ट आता है। ये सब डिक्रीज करते हैं और ये सब इंक्रीज करते हैं। इसमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप है, यहां पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप है, यहां पर ऐसा कुछ भी नहीं है। ऑर्थोक्रिसोल, ऑर्थोक्रिसोल की स्ट्रक्चर कुछ किस तरह की होगी? आपके पास सी एस थ्री, एक ऐसा ग्रुप है इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप, और इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप क्या करता है? एसिड स्ट्रेंथ को डिक्रीज करता है। आंसर कौन सा आ जाएगा? फोर्थ आ जाएगा बेटा। कंसीडर द फॉलोइंग कंपाउंड, निम्नलिखित यौगिकों पर विचार करो। Hyper conjugation is present in, अति संयुग्मन किसमें उपस्थित है? क्या कंडीशन होती है? या तो फ्री रेडिकल होना चाहिए, या एल्कीन होना चाहिए, या फिर कार्बोकेटायन होना चाहिए। हाइब्रिडाइजेशन कैसा हो? sp3। इसके रिस्पेक्ट अल्फा कार्बन पर हाइड्रोजन होना चाहिए, इसके रिस्पेक्ट अल्फा कार्बन पर हाइड्रोजन होना चाहिए, इसके रिस्पेक्ट अल्फा कार्बन पर हाइड्रोजन होना चाहिए। इनमें हाइपर कॉन्जुगेशन रहेगा। तो देखो यहां पर डबल बॉन्ड है, ये वाला केस तो है, लेकिन यहां देखें आपके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, इसके अंदर भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, यहां पर एक अल्फा हाइड्रोजन है, इसलिए यहां पर क्या हो जाएगा? अति संयुग्मन, हाइपर कॉन्जुगेशन। आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड। आंसर क्या आ जाएगा बेटा? Third. Which is the most stable compound among the following, निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक स्थायी है? मोस्ट स्टेबल कौन सा है? इसमें तो कोई रेजोनेंस ही नहीं है, इसमें यहां रेजोनेंस हो रहा है, अनुनाद हो रहा है, इसमें यहां से ये पूरा रेजोनेंस हो रहा है। तो रेजोनेंस, अनुनाद ज्यादा किसमें है? थर्ड में है। किसमें ज्यादा है? थर्ड में। आंसर क्या आ जाएगा आपका? थर्ड। थर्ड सबसे ज्यादा स्टेबल है। रीजन क्या है? रेजोनेंस ज्यादा है, अनुनाद ज्यादा है।
Which of the following is most basic, कौन सा सबसे अधिक क्षारीय है? बेंजेमाइड क्या होता है? C six H five C O N H two. Benzyl amine क्या होता है? C six H five C H two N H two. Nitrobenzene C six H five N O two. Benzene amine C six H five N H two. इसका लोन पेयर डीलोकलाइज्ड है, इसका लोन पेयर भी डीलोकलाइज्ड है, इसमें तो ऐसा कुछ है ही नहीं, इसका लोन पेयर डीलोकलाइज्ड नहीं है। क्या पूछा है? मोस्ट बेसिक पूछा है बेटा, सबसे अधिक क्षारीय। तो जहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मैक्सिमम होगी, इलेक्ट्रॉन घनत्व मैक्सिमम होगा, उसकी बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। इसमें डीलोकलाइजेशन इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो गई, डीलोकलाइजेशन इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो गई, डीलोकलाइजेशन नहीं है, डीलोकलाइजेशन नहीं है। यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, इलेक्ट्रॉन घनत्व ज्यादा है बेटा, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी तो बेसिक स्ट्रेंथ भी बढ़ जाएगी। आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? Benzyl amine. Which of the following free radical is most stable? मुक्त मूलक सबसे अधिक स्थायी कौन सा है? इसमें कोई रेजोनेंस नहीं है, इसमें कोई रेजोनेंस नहीं है, इसमें रेजोनेंस है, यहां देखो यहां रेजोनेंस है और ये आपके पास दो अल्फा हाइड्रोजन भी है। इसमें रेजोनेंस तो है लेकिन इसके लिए कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड आ जाएगा। रेजोनेंस भी है, हाइपर कॉन्जुगेशन भी है, इसमें ओनली रेजोनेंस है। The correct stability order for the following species, निम्नलिखित प्रजातियों के स्थायित्व का सही क्रम क्या है? क्या देखेंगे बेटा आप इसमें? देखो यहां बैक बॉन्डिंग हो रही है, हो रही है ना, और साथ में ये अल्फा अल्फा है, तो यहां three plus three six alpha. इसमें भी बैक बॉन्डिंग हो रही है, बैक बॉन्डिंग हो रही है और साथ में अल्फा है। अल्फा कितने हैं? Three alpha. इसमें कोई बैक बॉन्डिंग नहीं है, सिर्फ अल्फा काम करेगा। यहां पर अल्फा है, यहां पर alpha, three plus two five alpha, और यहां पर आपके पास अल्फा कितने हैं? Two alpha. तो सबसे पहले तो बैक बॉन्डिंग देखेंगे, बैक बॉन्डिंग दोनों में हो रही है, पश्च आबंधन। अब दोनों में बराबर है तो हम देखेंगे अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा किसमें, तो सबसे ज्यादा स्टेबल फर्स्ट होगा, फिर थर्ड होगा, फर्स्ट थर्ड, ठीक है।
अब इन दोनों में से सेकंड, सेकंड के बाद किसका नंबर आएगा? Fourth, first third second fourth, first third second fourth, ये रहा फर्स्ट थर्ड सेकंड फोर्थ। बात समझ में आ गई? पहले बैक बॉन्डिंग देखा, बैक बॉन्डिंग दोनों में बराबर है, तो जिसमें अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा होंगे उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। इसमें आगे स्टार्ट करते हैं हम next. Correct order of increasing basic nature of the following bases. Basic nature के लिए क्या करेंगे? Electron donor group basic strength को इंक्रीज करता है क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज करता है। Electron withdrawing group basic strength को डिक्रीज करता है, क्यों? क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डिक्रीज कर देता है। तो सी एस थ्री कैसा है? इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप। कैसे? हाइपर कॉन्जुगेशन भी शो करता है, प्लस आई भी शो करता है। ये कैसा है? प्लस एम, साथ में माइनस आई है, लेकिन डोमिनेट कौन करता है? प्लस एम, यानी कि इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप है। तो सबसे स्ट्रॉन्ग डोनर ग्रुप कौन सा हुआ? Plus M. तो सबसे स्ट्रॉन्ग बेस कौन सा हुआ? थर्ड। थर्ड के बाद किसका नंबर आएगा? सेकंड। अब यहां पर ये मेटा पोजीशन है, मैट, ये इसके रिस्पेक्ट मेटा पोजीशन है, तो minus I, minus I group क्या होता है? इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग, तो बेसिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करेगा। तो यहां पर किसका नंबर आएगा? फर्स्ट। फर्स्ट के बाद किसका नंबर आएगा? फोर्थ का बेटा। Third second first fourth, third answer आ जाएगा। ठीक है, क्या आंसर आया बेटा आपके पास? Third. Among the following the dissociation constant, निम्नलिखित में से वियोजन स्थिरांक उच्चतम पूछा है बेटा। डिसोसिएशन कांस्टेंट आपके पास हाईएस्ट होना चाहिए। वियोजन स्थिरांक हाईएस्ट कब होता है? जब एसिड स्ट्रांग हो। स्ट्रांग एसिड्स है हाई डिसोसिएशन कांस्टेंट, प्रबल अम्ल उच्चतम वियोजन स्थिरांक रखते हैं। तो कौन सा स्ट्रांग एसिड होगा? Fourth. Carboxylic acid is strongest acid among these four compounds. Carboxylic अम्ल इन चारों यौगिकों में से सबसे प्रबल अम्लीय है बेटा। इन पायरोल, पायरोल में आपको बताना है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मैक्सिमम कहां होगी। कैसे पता लगेगा? हम क्या करेंगे, इसकी रेजोनेंस स्ट्रक्चर बना के देखेंगे। तो इसकी जो रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनेगी वो कैसी बनी बेटा? पॉजिटिव, नेगेटिव चार्ज, Positive negative charge. आप ये मुझे बताओ कि इनमें से कौन सी स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है? कौन सी स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है बेटा? देखो पॉजिटिव चार्ज नाइट्रोजन के पास है, नेगेटिव चार्ज कार्बन के पास है। अगर ऐसी कोई कंडीशन आती है कि रेजोनेंस स्ट्रक्चर है, पहली रेजोनेंस स्ट्रक्चर का पॉजिटिव चार्ज और दूसरी रेजोनेंस स्ट्रक्चर का पॉजिटिव चार्ज सेम एटम पर है, पहली स्ट्रक्चर का नेगेटिव चार्ज दूसरी स्ट्रक्चर का नेगेटिव चार्ज भी सेम एटम के पास है, तो हम डिस्टेंस देखेंगे, डिस्टेंस इंक्रीज करेंगे तो रेजोनेंस स्ट्रक्चर की स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी, तो ये मोर स्टेबल हुआ, इसके रिस्पेक्ट ये मोर स्टेबल है। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहां पर ज्यादा हुई? इस पोजीशन पर। ये पोजीशन कौन सी है बेटा? फिफ्थ। अब इसका रिवर्स करके देखो, यहां से ऐसे करके देखो इसको, ठीक है, तो क्या बनेगा? पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव, यहां फिर रेजोनेंस हो जाएगा। इनको कंपेयर करो, इनमें से कौन सी स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है? ये वाली स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है, वही कंडीशन जो मैंने यहां अप्लाई की। जब ये स्ट्रक्चर ज्यादा है तो यहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है। ये कौन सी पोजीशन है बेटा? सेकंड पोजीशन है, तो आंसर क्या आ जाएगा? फर्स्ट। आंसर क्या रहेगा आपके पास? फर्स्ट बेटा। Which kind of fission is favoured by sunlight? Sunlight की प्रेजेंस में किस प्रकार का विखंडन होता है? होमोलाइसिस, समांश विखंडन। कौन सा आएगा? होमोलाइसिस, समांश विखंडन। Which one of the following characteristics belong to an electrophile? Electrophile में आपको किस प्रकार का जो है कैरेक्टर लग रहा है? It is any species having electron deficiency. Electrophile का मतलब क्या है? लैक ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनों की कमी, यानी कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी है। Electrophiles are electron deficient species. Electron स्नेही, इलेक्ट्रॉन न्यून प्रजाति होती है। तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी, इलेक्ट्रॉन की कमी है। अब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी है तो इन पर कौन अटैक करेगा? ये या ये कहां अटैक करेंगे? जहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी, जो इलेक्ट्रॉन रिच होगा, जो इलेक्ट्रॉन धनी होगा। Which reacts at an electron rich centre, जो इलेक्ट्रॉन समृद्ध कार्बन केंद्र पर क्रिया करती है। यही सही रहेगा। ये आंसर गलत है। ऑलवेज कैटायनिक नहीं होती है, एनायनिक नहीं होती है। 45 first answer. Strongest nucleophile, nucleophile lone pair donation tendency, lone pair donation tendency किसमें सबसे ज्यादा है? देखो यहां नाइट्रोजन के पास, यहां ऑक्सीजन है, यहां ऑक्सीजन है, यहां क्लोरीन है। आपको देखना है पहले तो सबसे स्ट्रांग, ये तो न्यूक्लियोफाइल हो ही नहीं सकता है, इसको तो छोड़ ही दो। इन तीनों को कंपेयर करेंगे तो आंसर क्या आएगा? फर्स्ट। क्यों आंसर आएगा? Electronegativity of nitrogen is less than that of oxygen.
बात समझ में आ गई? Which of the following statement is not correct for nucleophile? नाभिक स्नेही के लिए कौन सा कथन सही नहीं है? नॉट करेक्ट पूछा है बेटा आपसे, सही नहीं है, ये जरूर ध्यान रखना है, सही नहीं है। स्टूडेंट इसको ढंग से नहीं पढ़ते हैं। Nucleophile is a Lewis acid, यही सही नहीं है बेटा। न्यूक्लियोफाइल कभी भी लुईस एसिड नहीं होते, लुईस बेस होते हैं। बाकी सब तो सही है। अमोनिया न्यूक्लियोफाइल है, nucleophile attack at electron, at attacks low electron density, जहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम है वहां न्यूक्लियोफाइल अटैक करते हैं, बिल्कुल सही है। Are not electron seeking, electron की तलाश नहीं करते, न्यूक्लियोफाइल्स इलेक्ट्रॉन को सर्च नहीं करते हैं बेटा, क्योंकि वो तो ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं। तो आंसर क्या आएगा? फर्स्ट आएगा। Due to the presence of an unpaired electron, free radicals are, free radicals are chemically reactive. रासायनिक रूप से क्रियाशील होते हैं अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति के कारण। Covalent bond can undergo fission in two different ways, homolytic and heterolytic. ठीक है। The correct representation involving a heterolytic fission. सहसंयोजक बंध दो अलग-अलग तरीकों से विखंडित हो सकता है, समांश और विषमांश। CH3Br में विषमांश विखंडन करना है तो CH3Br है, हेट्रोलाइटिक विषमांश विखंडन करना है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज्यादा होगी? ब्रोमीन की ज्यादा होगी। तो रिजल्ट क्या आएगा? ये बॉन्ड यहां से ब्रेक होगा, रिजल्ट होगा CH3 के पास पॉजिटिव चार्ज और ब्रोमीन के पास नेगेटिव चार्ज। ऐसा होना चाहिए आपके पास। कौन सा आंसर आ रहा है बेटा? सेकंड। क्या आंसर आ रहा है आपके पास? सेकंड आंसर आ रहा है। Homolytic fission of carbon carbon bond in ethane, इसका होमोलाइसिस करना है, समांश विखंडन करवाना है बेटा। समांश विखंडन हो गया, समांश विखंडन से क्या बनेगा? फ्री रेडिकल, मुक्त मूलक क्या बनेंगे? Free radical. अब इसका हाइब्रिडाइजेशन, संकरण कैसा होगा? हाइब्रिडाइजेशन कैसा होगा बेटा? sp2। कैसा हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा? sp2 हो जाएगा। ठीक है। Which of the following will be most easily attacked by an electrophile? Electron स्नेही द्वारा आसानी से आक्रमण किस पर किया जाएगा? जो सबसे प्रबल नाभिक स्नेही होगा, जो स्ट्रांग न्यूक्लियोफिलिक स्ट्रेंथ शो करेगा। न्यूक्लियोफाइल स्ट्रांग कब होता है?
जब उसके पास इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाला ग्रुप अटैच हो, इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाला। ये देखो इसमें क्या है, प्लस एम इफेक्ट है, प्लस एम तो इसमें भी है, लेकिन इसका प्लस एम मैक्सिमम है। किसके रिस्पेक्ट? इसके रिस्पेक्ट। तो आंसर क्या आएगा? सेकंड। सेकंड का बेंजीन रिंग स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है। सेकंड में बेंजीन रिंग कैसा है? स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है, due to the presence of OH group. OH समूह की उपस्थिति के कारण बेंजीन प्रबल नाभिक स्नेही है, इसलिए इस पर इलेक्ट्रोफाइल आसानी से अटैक करेगा। Which of the following species is not electrophilic in nature? Electron स्नेही मतलब इलेक्ट्रॉनों की कमी वाला, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। Third answer. Nitrogen का ऑक्टेट कंप्लीट है, नाइट्रोजन का ऑक्टेट कंप्लीट है। In which of the following compound CCl bond ionization shall give most stable carbocation? बेटा इसका अगर मैं यहां से आयोनाइजेशन कर लूं तो यहां पॉजिटिव मिलेगा, इसका आयोनाइजेशन अगर मैं कर लेता हूं तो यहां पर पॉजिटिव मिलेगा, इसका आयोनाइजेशन अगर मैं करूंगा तो यहां पर पॉजिटिव बनेगा, इसका आयोनाइजेशन करूंगा तो यहां पर पॉजिटिव मिलेगा। अब देखो आपके पास मोस्ट स्टेबल कार्बोकैटायन कौन सा है? सेकंड। कौन सा है? सेकंड है। एक तो यहां रेजोनेंस है और दूसरा यहां पर अतिसंयुग्मन हाइपर कॉन्जुगेशन भी है। Which of the following has the highest nucleophilicity? बेटा NH2 negative, CH3 negative, OH negative, F negative. यहां पर आप क्या कर रहे हैं? लेफ्ट टू राइट मूव कर रहे हैं, ठीक है। लेफ्ट टू राइट मूव करने से क्या होगा? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज होगी, तो न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर क्या हो जाएगा? डिक्रीज हो जाएगा। आपसे पूछा है हाईएस्ट न्यूक्लियोफिलिसिटी, नाभिक स्नेहिता उच्चतम होनी चाहिए, तो आंसर क्या आएगा? ये आंसर आ जाएगा। Which behaves both as nucleophile and electrophile. ऐसा कौन है जिसमें नाभिक स्नेही और इलेक्ट्रॉन स्नेही दोनों के गुण पाए जा रहे हैं? ऐसा कौन है? ऐसा है CH3CN। ऐसा कौन है? CH3CN। ये न्यूक्लियोफिलिक सेंटर है, न्यूक्लियोफिलिक साइट हो गई है, न्यूक्लियोफिलिक केंद्र हो गया, और ये आपके पास इलेक्ट्रोफिलिक साइट है, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है बेटा ये। तो इसमें दोनों सेंटर हैं। अगर कोई न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा तो यहां अटैक करेगा, और ये खुद एज ए न्यूक्लियोफाइल किसी दूसरे पर भी अटैक कर सकता है।
Which of the following is not an electron deficient? Electron deficient बोला है बेटा, इलेक्ट्रॉन न्यून, जिसमें इलेक्ट्रॉनों की कमी, नॉट, तो ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, ये आंसर आ जाएगा। C H four electron deficient नहीं है क्योंकि कार्बन का ऑक्टेट कंप्लीट है। The attack of H plus ion to this, बेटा ये H plus ion electrophile है और ये यहां पर न्यूक्लियोफाइल है। न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल पर अटैक करेगा, न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल पर अटैक करेगा, तो आंसर क्या आ जाएगा बेटा? सेकंड। न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल पर अटैक करता है, ठीक है। इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल के पास जाता है, लेकिन अटैक कौन करता है? न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है। Which one of the following has the most nucleophilic nitrogen? यहां पर आपके पास sp2, यहां पर sp3, यहां तो क्या है? डीलोकेलाइजेशन, यहां पर भी क्या है? डीलोकेलाइजेशन, ये CS2 है बेटा, ठीक है। तो मोस्ट न्यूक्लियोफिलिक नाइट्रोजन किसमें होगी? सेकंड में। क्यों? एस कैरेक्टर कम है, एस कैरेक्टर कम होने से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो जाएगी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी तो न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ जाएगी। Decreasing order of nucleophilicity among the nucleophiles, निम्न नाभिक स्नेहियों के लिए नाभिक स्नेहिता का घटता हुआ क्रम कौन सा है? देखो, इसका नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है, इसका नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है, इसका नेगेटिव चार्ज भी रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है, दो इत, दोनों साइड में, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। तो सबसे स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल कौन सा हुआ? सेकंड। अब इसमें डीलोकलाइजेशन विस्थानीकरण इफेक्टिव है, नेगेटिव ऑक्सीजन से ऑक्सीजन पर ट्रांसफर हो रहा है, इसका नेगेटिव ऑक्सीजन से कार्बन पर आ रहा है, तो इसके रिस्पेक्ट ये लेस इफेक्टिव है। इसका नेगेटिव ऑक्सीजन पर आ रहा है, इसका नेगेटिव भी ऑक्सीजन पर आ रहा है, इसमें दो रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनेगी, इसमें रेजोनेंस स्ट्रक्चर कितनी बनेगी? थ्री। इसकी थ्री आइडेंटिकल रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनेगी, इसकी टू आइडेंटिकल रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनेगी। तो रेजोनेंस इफेक्टिव किसमें हुआ, अनुनाद प्रभावी किसमें हुआ? इसमें इफेक्टिव रेजोनेंस होगा तो न्यूक्लियोफिलिसिटी, बेसिक स्ट्रेंथ दोनों ही क्या हो जाती हैं? कम हो जाती हैं। तो आंसर इसके बाद क्या आएगा? फर्स्ट, फर्स्ट के बाद क्या आएगा? Fourth, second third first fourth, second third first fourth, third answer आ जाएगा बेटा।
न्यूक्लियोफिलिसिटी का मतलब लोन पेयर डोनेट करना, बात समझ में आ रही है? लोन पेयर को डोनेट करना बेटा, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। लोन पेयर रेजोनेंस में जाएगा, न्यूक्लियोफिलिसिटी कम हो जाएगी, रेजोनेंस इफेक्टिव होगा, न्यूक्लियोफिलिसिटी और भी कम हो जाएगी। ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। Which of the following compound possesses the CH bond with lowest bond energy? Lowest bond energy पूछा है बेटा, यानी कि CH bond break हो जाएगा तो उसके बाद जो इंटरमीडिएट बनेगा वो स्टेबल बनना चाहिए। अगर ऐसा है तो लोवेस्ट बॉन्ड एनर्जी हो जाएगी। Toluene, two dimethyl propane, benzene, toluene बेटा कौन सा आंसर आएगा? सेकंड आंसर आ जाएगा। उसका रीजन बता देता हूं आपको। इस बॉन्ड, ये बॉन्ड कैसे ब्रेक होगा? होमोलाइसिस से ब्रेक होगा बेटा, ये समांश विखंडन होगा इसका, ठीक है। कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड की बात करें तो आप इस तरह से देख लें, ये एक स्टेबल फ्री रेडिकल है ड्यू टू रेजोनेंस, अनुनाद के कारण ये स्थायी मुक्त मूलक है। तो अगर कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक करने से बनने वाला इंटरमीडिएट स्टेबल होगा तो कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड की बॉन्ड एनर्जी कम होगी, बॉन्ड वीक होगा। आंसर क्या आ गया आपके पास? Toluene. Which of the following carbocations is expected to be most stable? कौन से कार्बधनायन से सबसे अधिक स्थायी होने की अपेक्षा है? क्या देखेंगे बेटा, ये तो गड़बड़ हो गया ना, पॉजिटिव चार्ज के साथ डायरेक्ट NO2 जुड़ गया, इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप। यहां पर भी ऐसा ही है, तो ये भी मोस्ट स्टेबल नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। अब क्या करें, इनमें से क्या देखें, यहां रेजोनेंस है, अगर आप रेजोनेंस करेंगे तो इसका रेजोनेंस स्ट्रक्चर कैसा बनेगा, जरा ध्यान से देखना बेटा, कैसा बनेगा। यहां डबल बॉन्ड आएगा, यहां डबल बॉन्ड आएगा, NO2 और यहां पॉजिटिव आ जाएगा। ये गड़बड़ हो गया, ये भी आंसर नहीं होगा। आंसर कौन सा जाएगा? थर्ड जाएगा। क्यों? देखो पॉजिटिव चार्ज यहां पर आएगा जो कि NO2 से दूर है। आंसर क्या आया? Third. In two butene which one of the following statement is true? Two butene बेटा, C S three C H double bond C H C S three, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ, ठीक है। C one C two bond is S P three S P three, यहां पर एस पी थ्री है, ये एस पी टू है, ये भी एस पी टू है, ये एस पी थ्री है। बात समझ में आ गई? C one C two S P three S P two है, यहां लिख दिया S P three S P three, गलत हो गया। C two C three bond, C two C three bond इसकी बात हो रही है, S P two S P two है, C two C three bond S P three S P two, और यहां क्या है S P two S P two, ये भी गलत हो गया। C one C two, C one C two bond कैसा है? S P three S P two, S P three S P two और सिग्मा बॉन्ड भी है। C two C three, C two C three S P two S P two है, लेकिन पाई बॉन्ड थोड़ा बनेगा, एस पी टू और एस पी टू से कौन सा बॉन्ड बनने वाला है? सिग्मा बनने वाला है बेटा। पाई किससे बनेगा? पी और पी से। पाई किससे बनेगा? पी और पी से बनेगा। तो आंसर क्या जाएगा इसमें? थर्ड आंसर जाएगा, ये नहीं आएगा। बात समझ में ना? S P two S P two तो है, लेकिन यहां बॉन्ड क्या बना रखा है बेटा? पाई। होना क्या चाहिए था? Sigma. Which of the following intermediate is pyramidal in shape? कौन सा मध्यवर्ती पिरामिडी आकृति का है? Pyramidal shape. Pyramidal shape पिरामिडी आकृति होने के लिए यहां पर कार्बन कंपाउंड में क्या होता है? sp3 hybridisation हो और साथ में क्या हो? लोन पेयर भी हो, तो ऐसा इसके पास आ जाएगा, ये पिरामिडल शेप हो जाएगी। Which of the following will show aromatic behaviour? Aromatic behaviour किसके पास होगा? एरोमेटिक व्यवहार कौन प्रदर्शित करेगा बेटा इनमें से? एरोमेटिक के लिए क्या होना चाहिए? प्लेनर साइक्लिक स्ट्रक्चर होनी चाहिए, delocalised four n plus two pi electron होनी चाहिए रिंग में, यही तो होता है बेटा। और डीलोकलाइजेशन कंप्लीट भी होना चाहिए। तो यहां पर देखें, यहां गड़बड़ हो गई, इसके पास सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, लेकिन यहां sp3 आ गया, यहां sp3 आ गया, यहां sp3 आ गया, यहां sp3 आ गया, कंप्लीट डीलोकलाइजेशन नहीं है। ये भी नहीं होगा क्योंकि यहां sp3 और इसके पास इधर भी sp3, ये फोर पाई, ये भी नहीं है। आंसर कौन सा जाएगा? सेकंड। आंसर कौन सा जाएगा बेटा? सेकंड। ऐसे होगा ना, ये ऐसा होगा बेटा, एरोमेटिक हो गया, देखो ध्यान से।
Which of the following intermediate have the complete octet around the carbon atom? किस मध्यवर्ती में कार्बन परमाणु के चारों ओर पूर्ण अष्टक है? अष्टक पूरा किसके अंदर होगा बेटा? कार्बोकैटायन में सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं कार्बन के पास, कार्बन आयन। फ्री रेडिकल में कार्बन के पास क्या रहते हैं? सेवन इलेक्ट्रॉन रहते हैं। कार्बीन में कार्बन के पास क्या रहते हैं? सिक्स इलेक्ट्रॉन रहते हैं। कंप्लीट ऑक्टेट किसके पास होगा? कार्ब एनायन। ये हो गया ना, एट इलेक्ट्रॉन बेटा। ठीक है, आंसर क्या आएगा आपके पास? Carbon anion. Which carbon atom is the most electronegative? sp, sp2, sp3। Electronegativity के लिए इसको चेक किया जाता है। तो यहां पर sp3 है, यहां पर sp3 है और यहां पर sp है। sp की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी यानी कि कौन सा फर्स्ट आंसर आ जाएगा बेटा आपके पास। ठीक है, प्रोडक्ट एक रिएक्शन दे रखी है आपको, कुछ नहीं है, एसिड और बेस ही है। वन मोल HCl कहां पर अटैक करेगा? जिसकी बेसिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होगी। बेसिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होनी चाहिए। देखिए बेटा, इसका लोन पेयर डीलोकलाइज्ड है, बेसिक स्ट्रेंथ कम हो गई, यहां पर H प्लस अटैच नहीं होगा। ऑक्सीजन को तो भूल ही जाओ, क्योंकि नाइट्रोजन के रिस्पेक्ट ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी विद्युत ऋणता ज्यादा है, तो बेसिक स्ट्रेंथ कम होगी, तो इसको भी भूल जाओ। यहां पर लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहा है, बेसिक स्ट्रेंथ कम हो गई, इसको भी भूल जाओ। बचा कौन सा? NH2। यहां पर H प्लस अटैच होगा बेटा, यहां पर। ये गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। आंसर कौन सा आ जाएगा आपके पास? बात समझ में आ गई? ठीक है। CH bond length is greatest, CH बंध लंबाई किसमें सबसे ज्यादा है? बॉन्ड लेंथ को हम यहां कैसे चेक करेंगे बेटा? देखो, एक आपके पास है C2H2, C2H4, C2H6।
कैसे चेक करेंगे बेटा? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज होगी तो वो बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, बॉन्ड लेंथ क्या कर देगा? डिक्रीज कर देगा। तो यहां पर sp, sp2, sp3, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे कम है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे कम है तो ये अट्रैक्ट कम करेगा, अट्रैक्ट कम करेगा तो बॉन्ड लेंथ ज्यादा हो जाएगी। इसमें कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा है, थर्ड आंसर। बात समझ में आ रही है? बॉन्डेड एटम में एक एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को अगर आप बढ़ा रहे हो तो बॉन्ड लेंथ कम होती चली जाएगी। इसके रिस्पेक्ट यहां पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ गई, बॉन्ड लेंथ कम हो जाएगी। इसके रिस्पेक्ट यहां इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ गई, बॉन्ड लेंथ और भी कम हो जाएगी। Which of the following acid has the smallest pKa? Smallest pKa मतलब स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड, स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड, इनमें से आपको स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड, सबसे प्रबल अम्लीय कौन सा लग रहा है? ब्रोमीन के रिस्पेक्ट फ्लोरीन का इंडक्टिव इफेक्ट ज्यादा होता है, माइनस आई इफेक्ट ज्यादा होता है, और डिस्टेंस जितना कम होगा माइनस आई इफेक्ट उतना ही ज्यादा होगा। तो ये कॉन्सेप्ट कहां पर अप्लाई हो रहा है बेटा? फर्स्ट में अप्लाई हो रहा है। कहां पर हो रहा है? फर्स्ट में अप्लाई हो रहा है। देखो ठीक है, when C, CH3Cl undergoes heterolytic bond fission, heterolytic bond fission, ठीक है बेटा, ऐसे होगा क्या? CH3 प्लस बनेगा और Cl माइनस बनेगा। यहां पर हाइब्रिडाइजेशन कैसा है? sp3, और यहां पर हाइब्रिडाइजेशन कैसा है? sp2। Geometry changes from tetrahedral to planar. sp3 में टेट्राहेड्रल होता है, sp2 में प्लेनर होता है, ये तो सही है। ज्यामिति चतुष्फलकीय से समतलीय में बदल जाती है। Hybridization changes from sp3 to sp2, sp3 से sp2, ये भी सही है, दोनों सही है। तो आंसर क्या रहेगा बेटा? Third. Correct order of negative resonance effect, minus R कहें या माइनस एम कहें, कुछ भी कह सकते हो। करेक्ट ऑर्डर कौन सा लग रहा है? ये तो ऑर्डर आपको याद होने चाहिए, ये ऑर्डर आपको याद होने चाहिए बेटा।
Deprotonation will be fastest from, कहां से विप्रोटोनीकरण सर्वाधिक तीव्रता से होगा? डीप्रोटोनेशन का मतलब है H प्लस रिलीज होना चाहिए। H प्लस रिलीज होने के बाद जो कॉन्जुगेटेड बेस बनता है वो स्टेबल होना चाहिए। अगर मैं यहां से H प्लस को रिलीज करूंगा तो यहां नेगेटिव चार्ज आएगा, लेकिन कोई रेजोनेंस नहीं है। यहां पर मैं इस H प्लस को रिलीज करके यहां पर नेगेटिव चार्ज लाऊंगा तो ये रेजोनेंस के थ्रू स्टेबल हो रहा है। यहां पर H प्लस रिमूव होगा, यहां पर क्या आएगा आपके पास, क्या आएगा बेटा? नेगेटिव चार्ज, लेकिन यहां कोई रेजोनेंस नहीं है। यहां से H प्लस रिलीज होगा तो यहां पर नेगेटिव चार्ज आएगा, लेकिन यहां पर कोई रेजोनेंस नहीं है। H प्लस को रिलीज करने के बाद बनने वाला कॉन्जुगेटेड बेस जितना ज्यादा स्टेबल होगा, एसिडिक स्ट्रेंथ उतनी ही ज्यादा होगी, डीप्रोटोनेशन उतना ही इजी हो जाएगा। H A, H positive, A negative, ये एसिड है और ये कॉन्जुगेटेड बेस है। तो आपको क्या ध्यान रखना है? आपको ध्यान रखना है acid strength directly proportional stability of conjugated base. Conjugated base मतलब संयुग्मी क्षार। तो कॉन्जुगेटेड बेस संयुग्मी क्षार का स्थायित्व जितना ज्यादा होगा, एसिड स्ट्रेंथ उतनी ही ज्यादा हो जाएगी बेटा। तो कौन सा आंसर आया? सेकंड आंसर आ गया। Compare the relative stability of following resonance structure, निम्न अनुनादी संरचनाओं के आपेक्षिक स्थायित्व। सबसे पहले तो आप देखें नंबर ऑफ पाई बॉन्ड्स सबसे ज्यादा होनी चाहिए, और फिर अगर रेजोनेंस स्ट्रक्चर में चार्ज है तो चार्ज मिनिमम होना चाहिए। देखो यहां पर नंबर ऑफ पाई बॉन्ड्स 3, इसमें number of pi bonds 2 pi, यहां पर number of pi bonds 3 pi, यहां पर number of pi bonds 3 pi. बात समझ में आई? तो इसका मतलब ये लीस्ट स्टेबल है, ये लीस्ट स्टेबल है। बी सबसे लास्ट में आएगा, तो ये भी आंसर कैंसिल हो गया और ये आंसर भी कैंसिल हो गया। देखो बी सबसे लास्ट में है। अब इसमें पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज है, यहां पर न्यूट्रल है, न्यूट्रल स्ट्रक्चर कैसी होगी? स्टेबल होगी। तो ए सबसे ज्यादा स्टेबल है, ए सबसे ज्यादा स्टेबल है। तो प्रॉब्लम आ रही है कि इसमें इन दोनों में कैसे कंपेयर करें बेटा? देखो इसका पॉजिटिव चार्ज ऑक्सीजन पर है, इसमें भी ऑक्सीजन पर है, इसका नेगेटिव चार्ज कार्बन पर और इसका नेगेटिव चार्ज नाइट्रोजन पर है, तो डिस्टेंस कॉन्सेप्ट अप्लाई नहीं करेंगे, हम देखेंगे नेगेटिव चार्ज की प्रेजेंस, ऋणावेश कहां पर है। If negative charge is present at more electronegative atom then the structure will be more stable. अगर ऋणावेश अधिक विद्युत ऋणी परमाणु पर उपस्थित है तो वह संरचना सर्वाधिक स्थायी होगी। तो देखो इन दोनों में से इसका नेगेटिव चार्ज कार्बन पर है, इसका नेगेटिव चार्ज नाइट्रोजन पर है, तो नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी विद्युत ऋणता ज्यादा है, तो यहां पर नेगेटिव चार्ज स्टेबल होगा। तो सी और डी में से ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा? डी। आंसर कौन सा आ जाएगा? थर्ड। ये भी आंसर नहीं आएगा। यहां डिस्टेंस कॉन्सेप्ट मत लगाना, डिस्टेंस कॉन्सेप्ट तब लगाना जब पॉजिटिव पॉजिटिव सेम एटम के लिए हो, नेगेटिव नेगेटिव भी सेम एटम के लिए हो, तब डिस्टेंस लगता है। Which of the following is the most stable anion? निम्नलिखित में से कौन सा ऋणायन सर्वाधिक स्थायी है? क्या करें बेटा इसके अंदर? देखो आप थोड़ा सा ध्यान से देखना है, इसकी स्ट्रक्चर मैं ऐसे लिख लेता हूं। ये नेगेटिव चार्ज यहां से यहां जाएगा और ये यहां से यहां आएगा, तो नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन से किसके पास ट्रांसफर हो गया? ऑक्सीजन के पास। नेगेटिव ऑक्सीजन से ऑक्सीजन पर ट्रांसफर हुआ है। यहां पर देखें ऑक्सीजन से कार्बन पर गया, नेगेटिव चार्ज अगर ऑक्सीजन से कार्बन पर जाता है तो स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाती है। आपको मोस्ट स्टेबल देखना है, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता। नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन से ऑक्सीजन पर जा रहा, जा रहा है। अच्छा यहां देखो इस ये और ये देखो, नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन से कार्बन के इसके पास नहीं जा सकता, ये नेगेटिव इसके पास नहीं जा सकता बेटा, ये इसके पास ही जा सकता है। तो जब ऑक्सीजन से कार्बन पर हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव से लो इलेक्ट्रोनेगेटिव पर नेगेटिव चार्ज आता है, अधिक विद्युत ऋणी से कम विद्युत ऋणी के पास ऋणावेश आता है, तो स्टेबिलिटी कम होती है, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता। इसमें तो डीलोकलाइजेशन है ही नहीं, ये भी आंसर नहीं हो सकता। आंसर क्या आया आपके पास? फर्स्ट आंसर आया, क्योंकि नेगेटिव चार्ज डीलोकलाइज्ड भी है, विस्थानीकृत भी है और ऑक्सीजन से ऑक्सीजन पर ट्रांसफर हो रहा है।
Compare the basic strength of following compounds, निम्न यौगिकों के क्षार सामर्थ्य की तुलना करो। बेसिक स्ट्रेंथ देखनी है बेटा, बेसिक स्ट्रेंथ देखनी है बेटा। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तीनों जगह सेम है, यहां पर भी sp2 ही रहेगा, यहां पर भी sp2 ही रहेगा, यहां पर भी sp2 ही रहेगा। इसका नेगेटिव लोन पेयर कैसा है? लोकलाइज्ड, रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा। इसका लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है और नाइट्रोजन से किसके पास चला गया? ऑक्सीजन के पास, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव के पास। तो ये इफेक्टिव डीलोकलाइजेशन हुआ बेटा। यहां पर भी रेजोनेंस है लेकिन कार्बन पर आ रहा है नेगेटिव चार्ज। इसका लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, तो इन तीनों में से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा किसमें हुई? ए में। ए की जो इलेक्ट्रॉन घनत्व है वो सबसे ज्यादा है। डीलोकलाइजेशन ज्यादा किसमें है? इसमें है। डीलोकलाइजेशन ज्यादा होगा तो बेसिक स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। तो C B A C B A C B, second answer आ जाएगा इसका। ठीक है बेटा, thank you, जय CLC.